प्यारे बच्चों, सुप्रभात। पाठ नौ, Teele Ka Patthar, हिंदी साहित्य की पुस्तक नव तरंग चार के पृष्ठ पैंसठ पर दिए शेष भाग को हम पढ़ेंगे। यह कार्य आपको चार अक्टूबर 2021 को भेजा जा रहा है। यह आवाज़ सुमन शर्मा की है। सब बच्चे अपनी पुस्तक का पृष्ठ पैंसठ खोलें, साथ ही अभ्यास पुस्तिका भी खोलकर रख लें। पढ़ाते समय मैं पाठ के बीच में से कुछ प्रश्न पूछती जाऊंगी, अतः पाठ को ध्यान से पढ़ना व समझना अति आवश्यक है। प्रश्नों के उत्तर लिखने के लिए आप तीन मिनट का समय लेंगे। बच्चों, पिछले सप्ताह आपने पाठ में पढ़ा कि मूर्तिकार की बेटी अपने पिता के काम में हाथ बटाना चाहती है, लेकिन मूर्तिकार अपनी बेटी को घर भेज देते हैं। वे कहते हैं, तू घर जा, तेरी माँ राह देखती होगी। पर बेटी ने तो ठान ही लिया था कि वह पिता की मदद करेगी। वह भी हाथ में छेनी लेकर जुट गई। पिता के कहे अनुसार पत्थर में बेल बूटे बनाने लगी। अपने साथियों को उसने कुछ छोटे-छोटे पत्थर ढूंढकर दिए दे दिए। मूर्तिकार उन बच्चों को भी साथ-साथ पत्थर तराशना सिखाता रहा। सांझ होते होने पर पिता और पुत्री घर लौट आए। अगले दिन सुबह जब मूर्तिकार अपने औजारों का थैला लेकर चलने लगा तो बेटी और उसके साथी भी चलने को तैयार हो गए। इस तरह पिता और पुत्री हर रोज सुबह से शाम तक उस पत्थर, सफ़ेद पत्थर को तराशने में लगे रहते थे।
अन्य बच्चे भी मूर्ति कला के गुर सीखते हुए अपने अपने पत्थरों को तराश कर कुछ नया बनाने में जुटे थे। दिन गुजरे, हफ्ते गुजरे और महीना गुजर गया। वहाँ से गुजरने वाले लोग पिता और पुत्री को लगन से काम करते हुए देखते। बच्चों, मूर्तिकार की बेटी अपने पिता के कहने पर हाथ में छेनी से पत्थर में बेल बूटे बनाती तथा उसके पिता भी बच्चों को बच्चों को पत्थर पर बेल बूटे बनाना सिखाते और तराशना सिखाते। पिता पुत्री प्रतिदिन अन्य बच्चों के साथ मूर्ति कला के गुर सीखते सिखाते। इस प्रकार हफ्ते, दिन, महीने गुजरे। एक दिन वह मूर्ति बनकर तैयार हो गई। लोग उनकी कला को देखने आने लगे और उन्होंने मूर्ति के आसपास घास और सुंदर फूलों के पौधे लगा दिए। वह टीला उस गांव की पहचान बन गया और सरपंच द्वारा टीले तक पहुंचने के लिए सड़क भी बनवा दी। बच्चों, यहाँ अब मैं आपसे प्रश्न पूछ लेती हूँ। पूछे गए प्रश्नों के उत्तर लिखने के लिए आप तीन मिनट का कालांश लेंगे। प्रश्न एक, पत्थर पर बेल बूटे कौन बनाने लगा? प्रश्न दो छोटे छोटे पत्थर ढूंढकर किसने किसको दिए? प्रश्न तीन, पिता पुत्री हर रोज सुबह क्या कार्य करने में लगे रहते? प्रश्न चार, गांव में टीले तक पहुंचने के लिए सड़क किसने बनवाई? बच्चों, आपका अंतराल का समय समाप्त हो गया। पूछे गए प्रश्नों के उत्तर इस प्रकार हैं। उत्तर एक, मूर्तिकार की बेटी पत्थर में बेल बूटे बनाने लगी।
उत्तर दो, मूर्तिकार की बेटी ने छोटे छोटे पत्थर ढूंढकर अपने साथियों को दिए। उत्तर तीन, रोज सुबह पिता पुत्री उस सफ़ेद पत्थर को तराशने में लगे रहते जो एक टीले पर था। उत्तर चार, गाँव के टीले तक पहुँचने के लिए सड़क सरपंच ने बनवा दी थी। अब बच्चों, मैं पाठ को आगे पढ़ाते हुए पढ़, बढ़ाते हुए पढ़ती हूँ। ये सब बच्चे ध्यान से इस पाठ को सुनेंगे व पढ़ेंगे। बच्चों, जब वह मूर्तिकार मूर्ति बनाकर तैयार उसने कर दी तो गाँव के बहुत से लोग उस मूर्ति कला को देखने में रुचि लेने लगे। अब वे भी मूर्तिकार से पत्थर पर नक्काशी करना सीखने लगे। धीरे धीरे उस गाँव में बहुत से मूर्तिकार तैयार हो गए। वह गाँव पत्थर की सुंदर मूर्तियों और सजावटी वस्तुओं के लिए जाना जाने लगा। दूर दूर से लोग वहाँ मूर्तियाँ और अन्य सामान खरीद कर ले जाने लगे। इस प्रकार एक कलाकार की कला ने सारे गाँव में खुशहाली ला दी। बच्चों, यह पाठ यहाँ समाप्त हुआ। अब मैं आपको गृह कार्य करने को दूँगी। गृह कार्य है, सब बच्चे पृष्ठ छियासठ पर लिखे शब्दार्थ को तथा पृष्ठ सड़सठ पर पाठ बोध के प्रश्न एक, दो को अपनी अभ्यास पुस्तिका में तथा तीन और चार प्रश्न को अपनी पुस्तक पर ही लिखेंगे। अभिभावक बच्चों के कार्य में सहायक सिद्ध हों। धन्यवाद।